नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों हम कवर करने वाले हैं ओमान वर्सेस Namibia के बीच फर्स्ट t20i match है। डीप प्लान्स करेंगे इस फुल स्टेप इन्फो, दोनों टीमों के एक एक प्लेयर के stats according to batting order से आपको बता दूंगा। इस मैच का टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला हमारा, वो भी आपको इस वीडियो से मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो लाइक करके शुरुआत करना, यदि आपने अब तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको आने वाले मैचेस की वीडियो टाइम पर मिलती रहे। दोस्तों हमारा फाइनल अपडेट आपको मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। आपने जल्दी से आके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके तुरंत आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों कभी कभार लिंक वर्क ना करे तो आप हमें अपने टेलीग्राम पे सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। जाके अपने टेलीग्राम ऐप पे आप सर्च करें at the rate real F W P. आपने अपने टेलीग्राम पे यही सर्च करना है। जैसे आप ये सर्च करेंगे आपको Fantasy Win Prediction का चैनल दिख जाएगा। लेकिन दोस्तों एक चीज़ देख लीजिएगा, बाईस हज़ार सात सौ या बाईस हज़ार आठ सौ के आसपास सब्सक्राइबर का चैनल दिखेगा, वही हमारा रियल चैनल है, उसी को आपने ज्वाइन करना। ज्वाइन करने का मैं एक तरीका आपको और बता देता हूँ। आप अपने टेलीग्राम ऐप पर जाइए, किसी भी दोस्त यार को at the rate real F W P आपने यही मैसेज कर देना है। जैसे आप ये किसी को मैसेज करोगे टेलीग्राम में जाके, वो लिंक बन जाएगा, आप उस पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे मैंने आपको तरीके बताए, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। बात करें दोस्तों मैच की, तो मैच अब से कुछ देर बाद शाम में चार बजे से शुरू होगा और दोस्तों मैच होने वाला है अल अमरत क्रिकेट ग्राउंड ओमान के अंदर मैच खेलेगा। दोस्तों ओमान, ओमान के होम ग्राउंड रहने वाला है। बात कर लेते हैं पहले दोस्तों मैच की विकेट की। तो दोस्तों यहाँ का जो विकेट होता है काफ़ी एक बैलेंस विकेट होता है, जहाँ पे दोस्तों पेसर्स और स्पिनर्स दोनों को लगभग समान रूप से हेल्प मिलती है। बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग मुकाबले यहाँ पे होते नहीं है। ओमान के मैचेस ग्राउंड पे अक्सर होते रहते हैं। तो हम देख लेते हैं ग्राउंड पे, ग्राउंड के स्टेट्स देख लेते, देख लेते हैं कैसा विकेट है, बिहेव करता है। तो दोस्तों इस ग्राउंड पे टोटल पचास टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेले गए हैं, जिसमें से बाईस मैचेस बैटिंग फर्स्ट ने जीते हैं और सत्ताईस मैचेस बैटिंग सेकंड ने जीते हैं। चेजिंग टीम को थोड़ा सा एडवांटेज जरूर रहता है। एक मुकाबला टाई हुआ है। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट इनिंग का जो एवरेज स्कोर है वो एक सौ बावन रन का रहा है, मतलब डेढ़ सौ के आसपास यहाँ पे स्कोर होता है। आप हाईएस्ट टोटल लोएस्ट टोटल भी यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि हाईएस्ट टोटल कुवैत के नाम है, लोएस्ट टोटल यहाँ का नेपाल के नाम है। यदि आप स्कोरिंग पैटर्न देखना चाहें तो भी देख सकते हैं। जो दोस्तों यहाँ पे पचास मैचेस खेलेंगे उसमें से इक्कीस मैचेस में डेढ़ सौ के नीचे स्कोर हुआ है। तो यहाँ पे क्लियर एक चीज़ है कि फिफ्टी परसेंट मैचेस लगभग ऐसे होते हैं जिसमें मतलब एक सौ पचास साठ के रेंज में ही स्कोर होता है। इक्कीस बार डेढ़ सौ के नीचे स्कोर हुआ, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में बारह बार। तो यहाँ पे आपको मतलब टोटल तैंतीस मैचेस ऐसे हैं पचास में जिसमें एक सौ सत्तर से नीचे स्कोर हुआ है। तो बहुत ज़्यादा स्कोर बनने के चांसेस कम है, क्योंकि एक सौ नब्बे प्लस तो छः ही बार स्कोर बना है। और एक सौ नब्बे प्लस मतलब बड़े बड़े स्कोर आपको यहाँ पे तभी देखने को मिलते हैं जब एक मजबूत टीम और एक कमजोर टीम का मैच होता है। यहाँ पे दोनों टीमें बैलेंस है, तो वही एक सौ पचास एक सौ साठ के आसपास स्कोर होना चाहिए। तो उतना मुझे लग रहा है कि वही एक सौ चालीस से और एक सौ साठ के रेंज में आप स्कोर देख सकते हैं। पहले तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पे ओमान टीम्स की। तो यहाँ पे सारे प्लेयर्स की टी ट्वेंटी आई की स्टेट्स हैं। काफ़ी टाइम बाद जतिंदर सिंह की वापसी हो रही है, जो कि आपको खेलते हुए नजर आएंगे और इनको ओपन करना चाहिए। हालांकि टीम के पास देखिए एक विकल्प और है बेंच में, वो मैं पहले आपको दिखा देता हूँ। बेंच में इनके पास है एक प्लेयर प्रतीक अथावले, जिन्होंने रिसेंटली काफ़ी सारे मैचेस में ओपन किया है। तो ये बतौर ओपनर खेलेंगे तो फिर जतिंदर सिंह नहीं खेलेंगे। तो जतिंदर और प्रतीक अथावले में से कोई एक ही खेलेगा। चांसेस मुझे जतिंदर के ज़्यादा लग रहे हैं क्योंकि वो काफ़ी टाइम बाद वापसी कर रहे हैं, तो हो सकता है सीधे सीधे प्लेइंग इलेवन में आ जाए।
तो यदि जतिंदर ओपन करेंगे तो कश्यप प्रजापति के साथ ही ओपन करेंगे, कश्यप का लगभग खेलना कंफर्म है, राइट हैंड बैट्समैन है। बत्तीस मैचेस खेलने तक ओमान के लिए छह सौ बावन रन कुल बनाए हैं, चौबीस के इनके विकेट है। जितेंद्र सिंह ने पचास मैचेस खेले हैं, एक हज़ार अठहत्तर रन बनाए हैं, पच्चीस के विकेट है। जितेंद्र सिंह काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है, बीच में थोड़ा सा फॉर्म खराब था इसलिए इनकी जगह टीम प्रतीक अथावले को ओपन करा रही थी, लेकिन काफ़ी टाइम बाद इनकी वापसी हुई। देखते हैं यदि खिलाएंगे तो आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लीजिएगा, क्योंकि अभी पिछले एक डेढ़ साल से इनका फॉर्म खराब चल रहा था, लेकिन जिस दिन दिन रहता है तो बड़ा स्कोर कर जाती है क्योंकि तेज खेलते हैं। तो ग्रैंड लीग में आप रोटेट कर लीजिएगा। कश्यप को आप स्मॉल लीग में रख सकते हैं। नंबर तीन पे बैटिंग करते हुए देखेंगे आकिब इलियास सुलहरी, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, ओवरेक के राइट आर्म ओवरेक बॉलिंग कर लेते हैं। अड़तीस मैचेस खेले हैं टी ट्वेंटी के ओमान के लिए, आठ सौ अट्ठावन रन कुल बनाए हैं, छब्बीस का जिसमें इनका बैटिंग हो रहा है, अड़तीस गेम में इसने उन्नीस विकेट निकाले हैं। बॉलिंग आपको दो से लेकर तीन ओवर के आसपास डालते हुए नजर आएंगे, साथ में नंबर तीन पे बैट करेंगे तो सीबीसी तो चाहो तो आप बना सकते हो, बड़ी ऑलराउंडर है। नंबर चार बैटिंग करते देखेंगे जिशान मकसूद, जो कि लेफ्ट आर्म बॉलिंग करते हैं, छप्पन मैचेस खेले हैं, ग्यारह सौ अट्ठावन रन है, तीस का इनका कुल बैटिंग हो रहा है, चालीस विकेट निकाले। इनका भी सेम वही दो से तीन ओवर का बॉलिंग रहेगा, साथ में नंबर चार पर बैट करेंगे तो इनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, बड़ी ऑलराउंडर है। नंबर पाँच बैटिंग करते देखेंगे आयान खान, जो कि लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग डाल लेते हैं, लेकिन लेकिन उनके पास पहले जिशान मकसूद एक लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स है। नीचे आपको देखेंगे बॉलिंग में शकील अहमद, वो भी एक लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स है। तो यदि इतने सारे लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स हो जाते हैं तो आयान खान के फिर कभी कभार ओवर कट जाते हैं, लेकिन यदि शकील अहमद नहीं खेलेंगे तो फिर हो सकता है आयान ज़्यादा बॉलिंग करके जाएँ। ओवरऑल पच्चीस मैच में तीन सौ सतासी रन है, मिडल ऑर्डर बैटिंग करेंगे, प्लस एक दो ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं। टोटल छः विकेट निकाले, लेकिन ये बॉलिंग ठीक ठाक कर जाते हैं, तो ठीक से भी आपके लिए रहेंगे। नीचे देखें दोस्तों नदीम स्क्वाड में मेंशन है, यदि खेलेंगे तो अच्छे ऑप्शन रहेंगे, क्यों बैटिंग के साथ साथ कुछ और की बॉलिंग भी कर सकते हैं। सैंतालीस मैचेस खेले हैं, साढ़े चार सौ करीब रन और सत्ताईस विकेट इसने कुल निकाले हैं। नीचे देखें दोस्तों मेहरान खान, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम डालते हैं, बत्तीस मैच के अंदर सत्रह विकेट है। तो देखिए मतलब विकेट बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी अच्छे ऑलराउंडर हैं, क्योंकि कुछ और बहुत बैटिंग कर लेते हैं, एक दो ओवर की बॉलिंग कर जाएंगे। टीम के पास ऑलराउंडर ढेर सारे भरे पड़े हैं, तो इसी वजह से जो मेन बॉलर होंगे वो मैं आपको बताऊंगा, वो चीज़ ध्यान रखिएगा। मेहरान मेन बॉलर के तौर पर नहीं खेलेंगे, एक ऑलराउंडर के तौर पर खेलेंगे, जिसमें से कुछ और बॉलिंग थोड़ा बहुत बैटिंग। नसीम खुशी बतौर फिनिशर खेलेंगे, हालांकि इसने अपने करियर में कुछ मैचेस में ओपन कर रखा है, लेकिन टीम के पास देखिए तीन तीन ओपनर पहले से हैं स्क्वाड में। एक तो कश्यप प्रजापति हैं जो कंफर्म खेलेंगे, उनके पास दो और ओपनर हैं, जतिंदर सिंह, प्रतीक अथौले, तो उनमें से कोई एक कश्यप के साथ ओपन कर जाएगा। तो मुझे नसीम खुशी के चांसेस लोअर मिडल ऑर्डर के अंदर लग रहे हैं, क्योंकि ये बंदा ऐसा है जब मतलब ये तो ओपन करता है फिर नंबर सात आठ पे खेलता है, तो बतौर फिनिशर ही खेलना चाहिए। चालीस गेम में कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, तो आप आसानी से छोड़ सकते हो। यदि प्रतीक खेलेंगे तो विकेट कीपिंग से आप उनको रख लीजिएगा, नहीं तो फिर आप जैन पेरे कोटजी हैं नमीबिया के, आप उनको लेके जा सकते हैं। नसीम खुशी फिर भी मुझे इतने अच्छे कुछ खास प्लेयर लगे नहीं, सिर्फ पंद्रह के एवरेज है। शकील अहमद खेलेंगे तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर लीजिएगा, अच्छे स्पिनर है, बारह मैच के अंदर इसने आठ विकेट निकाले। Kaleemullah right arm medium line length तो काफ़ी सटीक रहता है, पाकिस्तान के गुजरांवाला से आते हैं और अट्ठाईस मैच के अंदर बाईस विकेट निकाले हैं, काफ़ी मतलब एक्सपीरियंस इनके पास है। नीचे देखें दोस्तों बिलाल खान, ये मतलब अच्छा पेसर है और विकेट टेकिंग बॉलर है। काफ़ी सारे लीग्स वगैरह में भी इनको, जो छोटी मोटी लीग्स होती हैं वहाँ पर सेलेक्ट किया जाता है, हालांकि बड़ी लीग्स में भी इनको खिलाना चाहिए। लेफ्ट आर्म पेसर गजब का लाइन लेंथ और गजब की सटीक है और यॉर्कर्स मारता है। सड़सठ टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं ओमान के लिए, छियानवे विकेट निकाले हैं, तो बेहतरीन बॉलर है, चार ओवर इसके लगभग पक्के रहेंगे। तो एक मेन बॉलर ये होगा जो चार ओवर अपने पूरे डाल के जाएगा। तो देखिए।
यही एक ऐसा बॉलर है जिसका चार ओवर कन्फर्म है। बाकी दोस्तों जो सोलह ओवर है ना उसमें से बहुत सारे ऑप्शन है। अब हम एक एक करके देख रहे हैं। कलीमुल्ला से आप दो से लेकर तीन ओवर देखेंगे, जिसमें से नई बॉल से ही ईद शुरू में डाल देंगे दो तीन ओवर, उसके बाद शायद ज़्यादा ना बॉलिंग कराएं, हो सकता है दो ओवर शुरू में एक ओवर डेथ में, तो तीन ओवर के आसपास इन, इनसे देखेंगे तो चार इनके तीन के सात ओवर हो गए, और आप तीन ओवर के आसपास ही शकील से आप देख सकते हैं। तो ये टोटल तीनों मिला के दस ओवर डाल देंगे। बाकी के दोस्तों दो दस ओवर रहेंगे ना, उसमें टीम के पास काफ़ी सारे ऑप्शन हो जाते हैं, जिसमें से तीन ओवर जिशान मकसूद के मान लीजिए, तीन ओवर आप सुलहरी का मान लीजिए, तो छः ओवर ही हो गए। बाकी दोस्तों चार ओवर बचे, उसमें से टीम के पास ये तीन ऑलराउंडर हैं, जिसमें से ये दो दो ओवर एक एक ओवर ऐसा कट करके डाल सकते हैं, जिसमें से एन का मुझे बहुत कम लग रहा है बॉलिंग करने के चांसेस। दो ओवर यहाँ से मेहरान का मान लीजिए, एक एक ओवर हो सकता है ये दोनों डाल जाए, तो ऐसा कि उनका बॉलिंग का सिनेरियो रह सकता है। बाकी प्लेइंग इलेवन को मैं वेट करूँगा क्योंकि स्क्वाड काफ़ी बड़ा है, देखेंगे कैसा क्या होता है, तो वो मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट करूँगा। देखिए देखते हैं फैज भट्ट को टीम खिलाती कि नहीं, हो सकता है कलीमुल्ला के ऊपर टीम फैज भट्ट को प्रेफर कर दे, यदि फैज भट्ट खेलेंगे तो डेथ में कंफर्म डालेंगे। तो काफ़ी प्रतीक अथौले यदि खेल गए तो ओपन करेंगे, तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं तो टेलीग्राम पे आपको मिलेंगे तो उसके बाद तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट आपको ही मिलने वाला है। और उसके लिए क्या करना है, मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, पहले कमेंट में भी लिंक दे रखा है, क्लिक करिए लिंक पर ज्वाइन कर लीजिए। बाईस हज़ार सात सौ करीब दोस्त जुड़ चुके हैं, बाईस हज़ार आठ सौ के आसपास फैमिली बनने वाली है। तो डिस्क्रिप्शन पहले कमेंट में लिंक है, ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम, क्योंकि वहाँ पे हम ये सारे मैचेस तो कवर करते हैं, साथ में आईपीएल भी कवर कर रहे हैं। बात करते हैं दोस्तों हम नमीबिया की, तो इनके स्क्वाड में कुछ बड़े बड़े चेंजेस हुए हैं, कुछ नए प्लेयर्स को लोग मौका दे रहे हैं, और जो इनके बड़े बड़े कुछ स्टार प्लेयर हैं तो उनको जे जे स्मिथ हो गए, निकोलस डेविन हो गए, तो कुछ इनके बड़े प्लेयर हैं जो कि मतलब इनको बाहर का रास्ता दिखाया गया है, और कुछ नए अंडर नाइनटीन लेवल से प्लेयर आए हैं। नमीबिया के लिए आपको ओपन करते हुए देखेंगे मलान कुरगर, जिन्होंने रिसेंटली काफ़ी सारे मैचेस खेले हैं नमीबिया के लिए, टोटल सात मैचेस खेले हैं, एक सौ उनतालीस रन बनाए जिसमें तेईस के एवरेज रहा। थोड़ा सा स्ट्राइक रेट स्लो रहता है, लेकिन ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। ऐसे आप में ट्राई कर सकते हो जहाँ पे तीन बैटर लेने हैं, तो वहाँ पे ठीक ऑप्शन रहेंगे, ड्रीम पे आप छोड़ सकते हैं। बात करें दोस्तों जी जेंस रेंसबर्ग की, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, ये अभी एक दो साल पहले तक नमीबिया के अंडर नाइनटीन टीम्स खेल रहे थे। अभी बंदा अंडर नाइनटीन लेवल पर जब खेलता है तो ओपन करता है, लेकिन जो तीन मैचेस खेले हैं इसने नमीबिया के लिए उसमें नंबर तीन पर इसने बैटिंग की है। अब टीम के स्क्वाड में मेंशन है जी मार्वे रेसमस, तो जी मार्वे रेसमस तो तीन नंबर पर लगभग इनका मतलब पोजीशन पक्का रहता है, तो एक ही स्लॉट बचता है वो ओपन। और यहाँ पे जो रेंसबर्ग है ये अंडर नाइनटीन लेवल पे ओपन ही कर रहे थे नमीबिया के लिए, तो मुझे लग रहा है कि टीम के पास दूसरा ओपनर तो कोई है नहीं स्क्वाड में, क्योंकि मलान कुरकर तो कंफर्म ओपन करेंगे, इसके अलावा इनके स्क्वाड में कोई दूसरा ओपनर है ही नहीं, यही एकमात्र है रेंसबर्ग जो अंडर नाइनटीन में पहले ओपन किया है, तो इन्हीं को ओपन करना चाहिए। ओपन करेंगे भी तो कुछ खास आंकड़े हैं नहीं, तीन मैच अब तक नमीबिया के लिए खेले हैं, सिर्फ उनतालीस रन बनाए हैं। पार्ट टाइम बॉलिंग जरूर डाल देते हैं, लेकिन उतने कुछ खास पिक नहीं रहेंगे मेरे हिसाब से। मलान कुरकर फिर भी आप ट्राई कर सकते हो। नंबर तीन पे दोस्तों बैट करते हुए देखेंगे जी मार्वल रिस्पॉन्स, जो कि बेहतरीन ऑलराउंडर है और कैप्टन वाइस कैप्टन के सेफ ऑप्शन नहीं है। बावन मैचेस का एक्सपीरियंस है, बारह सौ करीब इनके रन है बैटिंग से, बत्तीस का बैटिंग एवरेज है और पैंतीस विकेट निकाले हैं, जिसमें से आपको तीन से लेकर चार ओवर का बॉलिंग डालते हुए नजर आएंगे, साथ में बैटिंग करेंगे नंबर तीन पे, तो सीबीसी के एक बेहतरीन पिक रहेंगे। नीचे देखेंगे दोस्तों जेन पेरी कोटची, जो कि लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और नंबर चार पे बैटिंग करेंगे, तैंतीस मैच में पाँच सौ पैंतीस रन है, बीस के एवरेज है। कीपिंग शायद ना करें, कीपिंग जेन ग्रीन करेंगे, लेकिन बैटिंग से मिडल ऑर्डर के अंदर खेलेंगे तो आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। हालिया पहुंच ओवरऑल ठीक ही रहा है। नंबर पाँचों बैटिंग ऑर्डर है जान फर्लिंग का, जो कि दोस्तों लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म मीडियम डालते हैं। बावन मैच के अंदर इसने कुल पाँच सौ सड़सठ रन बनाए हैं, चौबीस के एवरेज और तेईस विकेट निकाले हैं। तो अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं, क्योंकि देखिए ये आपको कुछ ओवर की बॉलिंग डालते नजर आएंगे, दो तीन ओवर, सात नंबर पाँच बैटिंग करेंगे तो अच्छा ऑप्शन है।
डेलन लीचर की बात करें दोस्तों, जो राइट मीडियम में पाँच मैच में इसने उनसठ रन मारे हैं, एक विकेट निकाला। बॉलिंग बहुत ज़्यादा नहीं कराते। और रही बैटिंग की बात दोस्तों, तो पाँच मैच में इनके उनसठ ही रन है। उनसठ का एवरेज इसलिए दिख रहा है क्योंकि पाँच में से इसका तीन इनिंग में बैटिंग आया, जिसमें से दो बार not out गया है, क्योंकि काफ़ी नीचे खेल लेते हैं तो इसी वजह से काफ़ी बार not out चले जाते हैं, इसलिए एवरेज थोड़ा सा ज़्यादा है, बाकी बैटिंग नीचे ही करेंगे। डेविड विजे की बात करें, बहुत सारा इनके पास एक्सपीरियंस है, हालांकि नमीबिया के लिए सिर्फ पैंतालीस मैचेस ही खेले हैं, लेकिन ओवरऑल साढ़े चार सौ रन है, इक्कीस के एवरेज उनचास विकेट है। बॉलिंग आप तीन ओवर के आसपास देख सकते हैं, डिपेंड करती है कंडीशन कैसे है, क्योंकि देखिए ये काफ़ी सीनियर प्लेयर है और हो सकता है टीम युवा प्लेयर्स को मौका दे रही है तो बहुत ज़्यादा डेविड विजय बॉलिंग ना कराएं। तो मैं नंबर ऑफ बॉलर देख लूँगा जब एक बार प्लेइंग इलेवन आएगा, तो फिर मैं आपको बताऊँगा इनकी बॉलिंग करने के चांसेस थोड़ा बहुत रहेंगे, तो फिर एज ए प्लेयर रखिएगा, सीबीसी मत बनाइएगा। जेन ग्रीन का बैटिंग ऑर्डर नीचे रहता है तो आप इनको छोड़ सकते हैं। नीचे देखें दोस्तों ट्रम्पलमैन, ये अच्छे बॉलर हैं, हालांकि ओडीआई में इनके बहुत गजब के आंकड़े हैं, लेकिन टी ट्वेंटी में उतना कुछ खास अभी तक नहीं रहे। तेईस गेम में सिर्फ उन्नीस विकेट है, लेकिन बॉलर कमाल के हैं, लेके जरूर जाएगा, कभी भी अच्छा खासा विकेट ले सकते हैं, चार ओवर पूरे डालेंगे। स्कूल अच्छे स्पिनर हैं, लाइन लेंथ के लिए जाने जाते हैं, तिरपन गेम में सत्तावन विकेट निकालें। सिकोंगो की बात करें इकतीस में अट्ठाईस, आप इनको ग्रैंड लीग ट्राई करिएगा। हम इनके मेन बॉलर्स की बात करें तो आपको यहाँ पे जो दो दिख रहे हैं, इनका लगभग आठ ओवर मान के लिए कंफर्म रहेगा, तो दो बॉलर ये हो गए। तीसरा बॉलर दोस्तों आजकल अच्छा खासा बॉलिंग करके जा रहे हैं मार्बी रिस्मस। चौथे बॉलर दोस्तों हो गए जान फील्डिंग। तो ये चार मेन बॉलर हैं, इनमें से किसी के ओवर करते हैं प्लस पांचवें बॉलर को जो भी ओवर रहेंगे वो यहाँ पे डिवाइड होंगे। बेन सिकोंगो से दो तीन ओवर और यहाँ से कुछ इतना ही आप देख सकते हैं डेविड वेज और लीचर से, तो ये कुछ इनके छः सात बॉलिंग ऑप्शन है कुल। देश में दोस्तों ट्रम्पलमैन का बॉलिंग करना लगभग कंफर्म है, उनके साथ डेविड विजे या फिर सिकोंगो में से कोई एक कराएगा। अब इनके कुछ बेंच में प्लेयर हैं, टीम के पास ऑलरेडी देखिए एक लेफ्ट आर्म पेसर है प्लेइंग इलेवन में, तो शायद लुंगा मैंने गुना खिलाया टीम। बाकी दोस्तों जो मेरा फाइनल टीम होगा मैं टेलीग्राम पे आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो फाइनल प्लेट और फाइनल टीम के लिए आपने हमें टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना दोस्तों बहुत आसान है और बिल्कुल फ्री है। मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में लिंक दे रखा है, तो आप लिंक पे क्लिक करिए और हमें ज्वाइन कर लीजिए। ऑलरेडी दोस्तों बाईस हज़ार सात सौ ज़्यादा दोस्त जुड़े हुए हैं। एक काम और कर सकते हो, टेलीग्राम पर जुड़ने के तरीका एक और है, आप अपने टेलीग्राम पर realfwp सर्च करके और बाईस हज़ार सात सौ के आसपास सब्सक्राइबर देख के चैनल देख के भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों बात कर लेते हैं हम इस मैच की टीम की। दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में अपनी टीम में लेके जाने वाले हैं ऐसे जे एन पी रिकॉर्ड को। हालांकि दोस्तों प्रतीक अथौले यदि खेलेंगे तो मैं इनके साथ जाऊंगा, क्योंकि खेलेंगे तो ओपन करेंगे। अभी मुझे लग रहा है शायद ये ना खेलें, इनकी जगह टीम जतिंदर सिंह को खिला ले, तो क्योंकि जतिंदर सिंह प्रतीक अथौले में से कोई एक ही खेलने वाला है जो कश्यप के साथ ओपन करेगा, कश्यप प्रजापति के साथ। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे जैन पीरी कोटजी के साथ जा रहा हूँ, लेकिन अथौले खेलेंगे तो मैं इनके साथ भी चला जाऊँगा। इन दोनों में से जो भी खेले उसको रख लीजिएगा। बात करें दोस्तों बैटिंग सेक्शन की, यहाँ से मैंने एक ही प्लेयर लिया कश्यप प्रजापति। हालांकि दोस्तों बैटिंग सेक्शन में दो तीन अच्छे ऑप्शन है जिन्हें आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं ज़्यादातर ऑलराउंडर्स पर फोकस कर रहा हूँ, क्योंकि इस ग्राउंड पर वैसे भी हाई स्कोरिंग मुकाबले तो होते नहीं है, वो एक सौ तीस चालीस स्कोर होना है, तो इस मेरे हिसाब से ऐसे विकेट पर ऑलराउंडर ज़्यादा पॉइंट देके जाते हैं। इस वजह से मैंने सिर्फ प्रजापति को लिया है। यहाँ पे जैसे मलान कुरकर है, ठीक ठाक पिक रहने वाले हैं। जतिंदर सिंह खेलेंगे, खराब फॉर्म के बाद तो काफ़ी टाइम बाद वापसी हुई, ग्रैंड लीग में ट्राई कर लीजिएगा। और यहाँ पे लीचर वगैरह मतलब बॉलिंग का कोई भरोसा नहीं, रकीबुल्ला कभी कभार बॉलिंग करते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें, ऐसे मैंने छह प्लेयर लिए हैं, छह के छह इंपॉर्टेंट है, इनमें से आप किसी को नहीं छोड़ सकते हो। जिशान मकसूद इंपॉर्टेंट, मार्वेल सबसे इंपॉर्टेंट, डेविड पेज इंपॉर्टेंट, अयान खान भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बॉलिंग भी थोड़ा बहुत कर लेते हैं। आकिबुल्ला सुलहरी आजकल बहुत बॉलिंग करा रहे हैं, प्लस बैटिंग से जबरदस्त फॉर्म में, जान फील्डिंग, छः के छः इंपॉर्टेंट है, इनमें से आप किसी को नहीं छोड़ सकते।
इवन अयान खान को आप छोड़ के बाकी बाकी दोस्तों जो पांच प्लेयर दिख रहे हैं ना इनके अलावा उनमें आप सीबीसी भी रोटेट कर सकते हो। बात करें दोस्तों बॉलिंग सेक्शन की, यहाँ से बिलाल आपके लिए मस्ट है, बॉलिंग फर्स्ट में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। स्कूल जो ट्रम्पलमन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। स्कूल को आप चाहो तो रोटेट कर सकते हो, उनकी जगह कलीमुल्ला ले सकते हो या फैज भट्ट को भी ले सकते हो। यदि पहले बॉलिंग आएगा तो शायद मैं फैज भट्ट को भी ले लूँगा यदि खेलेंगे तो। बात करते हैं दोस्तों हम कैप्टन वाइस कैप्टन और टीम की फाइनल प्रीव्यू की। दोस्तों मेरी टीम के कैप्टन रहने वाले हैं ऐसे जी मार्वे रेसमस वाइस कैप्टन दोस्तों मैंने कर रखा है आकिब इलियास सुलेहरू को। आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन रिवर्स कर सकते हो। मारे मार्वे रेसमस को कैप्टन करने का सिंपल सा कारण है कि नंबर तीन पे बैट करते हैं, प्लस तीन से लेकर चार ओवर का लगभग बॉलिंग पक्का कराएंगे। आजकल अच्छा खासा बॉलिंग डाल रहे हैं। आकिब इलियास सुलेहरी भी दो तीन ओवर की बॉलिंग कराएंगे, प्लस बैटिंग से जबरदस्त फॉर्म में इस वजह से मैंने इनको वाइस कैप्टन किया है। हालांकि जिहान मकसूद को भी आप वाइस कैप्टन कर दे कर सकते हो, लेकिन मकसूद से थोड़ा एक पोजीशन ऊपर बैटिंग करने आते हैं आकिब इलियास सुलेहरी, तो इस वजह से ये तीन मुझे बेस्ट लग रहे हैं। देखिए इन तीन में ही सीवीसी आप स्मॉल लीग में रखिएगा। जो लोग ग्रैंड लीग खेल रहे हैं वहाँ पे आप जान फील्डिंग को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। उसके अलावा दोस्तों यदि ओमान का पहले बॉलिंग आता है तो उनके जो बेहतरीन बॉलर है बिलाल खान, आप उनको कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। नमीबिया पहले बॉलिंग करती है तो आप उनके मेन बॉलर ट्रम्पलमन को ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। तो इन जो बॉलर्स हैं ना उनको आप ग्रैंड लीग के अंदर सीबीसी करिएगा, ठीक है। बाकी जो मैंने आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन बताया इन्हीं में आप इन्हीं तीन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करिएगा। बाकी दोस्तों जो मेरा फाइनल टीम होगा आपको हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगा, तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में लिंक है, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। ऑलरेडी दोस्तों वहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे तेईस हज़ार करीब बाईस हज़ार आठ सौ करीब दोस्त जुड़े हुए हैं, तो जुड़ जाइएगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं टेलीग्राम पे, लिंक मैंने दे रखा है, जुड़ जरूर जाइएगा, फाइनल अपडेट आपको वहीं पर मिलेगा। और वीडियो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं टेलीग्राम पे। वीडियो वॉच करने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।